त्योहारों पे एक कप दूध और आधा कप चीनी से बनाएँ बहुत ही टेस्टी और हजार रुपए किलो मिलने वाली बिल्कुल बाजार जैसी मिठाई। हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। तो मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले हम एक छोटे वाले मिक्सर जार लेंगे और इसमें आधा कप चीनी डालेंगे और अब हम इसमें दो हरी इलायची को इस तरीके से खोल करके इसके बीज ऐड करेंगे, क्योंकि इसका फ्लेवर बीज में ही बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ मैंने फ्लेवर के लिए दो इलायची का यूज़ किया, आप चाहे तो इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम छिलका को अलग रखेंगे और अगर आपको इलायची का फ्लेवर नहीं पसंद तो आप इसमें केवड़ा वाटर भी ऐड कर सकते हैं। और अब हम जार का ढक्कन लगा करके इसे एक से दो सेकंड के लिए ग्राइंड कर लेंगे। और अब हम मिठाई बनाने के लिए कढ़ाई लेंगे और अब हम इसमें एक कप दूध डालेंगे। यहाँ मैंने दूध को एक बार बॉईल करके रूम टेम्परेचर पे ठंडा कर लिया था। और अब हम इसमें ग्राइंड किया हुआ या पिसी हुई चीनी डालेंगे। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी डाल करके हम इसे अच्छे से चलाते हुए स्पैचुला से ही मिक्स कर लेंगे, जिससे आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से मिक्स हो गया है और चीनी अच्छे से घुल गई है और चीनी पानी भी रिलीज़ कर रही है, जिसकी वजह से दूध भी पतला हो गया है। और अब हम इसमें इस टाइम पे मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। यहाँ मैंने मिठाई बनाने के लिए स्किम्ड मिल्क पाउडर का यूज़ की हूँ। मिठाई बनाने के लिए आप किसी भी ब्रांड का स्किम्ड मिल्क पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। और अब हम मिल्क पाउडर डालकर इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे दूध में मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाएगा या घुल जाएगा। हम इसे कंटिन्यू इसी तरीके से चलाते हुए इसके लम्स को दबाते हुए अच्छे से मिल्क पाउडर को मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं मिल्क पाउडर को अच्छे से यहाँ मैंने दूध में मिला लिया है और दूध हमारा काफ़ी अच्छे से गाढ़ा और थिक भी हो गया है। बिल्कुल बाजार जैसा सॉफ्ट मिठाई बनाने के लिए हम इसमें चार चम्मच घी डालेंगे, क्योंकि यहाँ हमने मिल्क पाउडर का यूज़ किया है और मिल्क पाउडर में फैट नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ मैंने मेल्टेड घी का यूज़ किया है। आप चाहें तो घी की जगह बटर भी डाल सकते हैं, उससे भी ये बहुत ही बढ़िया और सॉफ्ट ही बनेगा। और घी डालकर अब हम इसे अच्छे से चलाते हुए फिर से 20 से 30 सेकंड के लिए मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं घी भी अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम इसे गैस पे रखेंगे और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे इस तरीके से कंटिन्यू चलाते रहेंगे, जिससे कढ़ाई के साथ हमारा बैटर भी अच्छे से कुक होगा और जलेगा नहीं और ये इंस्टेंट या जल्दी बनेगा। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसे हाई फ्लेम पे कंटिन्यू चलाना है, जिससे इसका पानी जल्दी सूखेगा। और आप देख सकते हैं इसे हाई फ्लेम पे दो मिनट यहाँ मैंने इसे पकाया था और ये काफ़ी अच्छे से थिक और गाढ़ा भी हो गया है। तो आप इस तरीके से कंटिन्यू चलाते रहें। और अब हम गैस का फ्लेम स्लो या मीडियम कर लेंगे, जिससे ये तले में जलेगा नहीं।
और बिल्कुल ही परफेक्ट पकेगा और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा। और इस तरीके से आप मिठाई बनाएंगे तो त्योहार में बाज़ार से महंगी और मिलावटी मिठाई लाने की वजह आप घर पे ही मिनटों में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बिल्कुल बाज़ार जैसा मिठाई बना के तैयार कर लेंगे। और आप देख सकते हैं मीडियम फ्लेम पे इसे पकाते हुए पाँच मिनट हो गए हैं और देख सकते हैं मिठाई बनाने के लिए हमारा इंस्टेंट बिल्कुल मार्केट जैसा दानेदार मावा बनके तैयार हो गया है। हम इसे एक से दो मिनट और कंटिन्यू इस तरीके से चलाते हुए पका लेंगे जिस जिससे इसका मॉइस्चर सूख जाएगा और मिठाई बनाने के लिए हमारा बैटर बिल्कुल परफेक्ट पकेगा। और देखिए गैस का फ्लेम यहाँ मैंने ऑफ कर दिया है और अब हम कढ़ाई के ही गर्मी में इसे अच्छे से चलाते हुए अच्छे से फिर से हम मिक्स कर लेंगे, जिससे ये तले में जलेगा नहीं और ये जल्दी ठंडा भी हो जाएगा। और अब हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो गए हैं, मावा हमारा काफ़ी अच्छा गाढ़ा हो गया है। और अब हम चलिए मिठाई बनाने के लिए यहाँ मैंने बटर पेपर को घी लगा के अच्छे से ग्रीस कर लिया है। और अब हम एक इस तरीका का प्लेट लेंगे और इस पे अच्छे से बटर पेपर को सेट कर देंगे। और अब हम बटर पेपर के ऊपर कटे हुए पिस्ता डालेंगे। यहाँ मैंने पिस्ता का यूज़ किया है, आप चाहे तो आलमंड का भी यूज़ कर सकते हैं या आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है आप उसी ड्राई फ्रूट का यूज़ करें। और ये देखिए बैटर हमारा बिल्कुल ठंडा हो गया है, तो मावा वाला हम बैटर डालेंगे और ये जैसे जैसे और ठंडा होगा ये और अच्छे से थिक होते जाएगा। और अब यहाँ मैंने सारे बैटर को अच्छे से डाल दिया है और अब हम इसे प्लेट में स्पैचुला से ही अच्छे से फैला लेंगे, क्योंकि बैटर हमारा अभी काफ़ी गर्म है तो हाथ जल सकता है। तो आप इस तरीके से स्पैचुला से इसे फैला करके इसे हम स्क्वायर शेप में स्पैचुला से अच्छे से फैला लेंगे। और अब हम इसे बटर पेपर से इसके किनारे को अंदर की तरफ प्रेस करते हुए इसे स्क्वायर शेप देंगे और इसी शेप में हम इसे ठंडा होने के लिए एक घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे, जिससे ये मिठाई हमारा बहुत अच्छे से ठंडा भी हो जाएगा और ये सेट भी हो जाएगा। और आप देख सकते हैं मिठाई के लिए बैटर हमारा काफ़ी गर्म है, तो हम इसे स्पैचुला से ही अच्छा सा स्क्वायर का शेप देंगे। मिठाई तो आपने हज़ारों बार खाई होगी और शायद बनाई भी होगी, लेकिन इस तरीके से अगर आप इस मिठाई को बनाएंगे और अपने फैमिली रिलेटिव किसी को भी खिलाएंगे तो मेरी गारंटी है वो आपसे ज़रूर पूछेगा कि आपने इसे किस दुकान से ख़रीदा है। और कोई भी यकीन ही नहीं करेगा कि इतनी स्वादिष्ट मिठाई आपने घर पे बनाई है। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने बैटर को अच्छे से स्पैचुला से स्क्वायर का शेप दे दिया है।
और यहाँ मैंने इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख दिया था। एक घंटा हो गया है और आप देख सकते हैं मिठाई हमारा ठंडा भी हो गया और सेट भी हो गया है। और अब हम एक इस तरीके का प्लेट लेंगे और इस तरीके से हम बटर पेपर को मिठाई के ऊपर से इस तरीके से रिमूव कर लेंगे या निकाल लेंगे। और आप देख सकते हैं वीडियो में कि ये बटर पेपर को इजीली छोड़ दिया है। और चलिए मिठाई हमारा बिल्कुल परफेक्ट स्क्वायर शेप में बना है और अब हम इसे बीच में से नाइफ या चाकू से कट कर लेंगे और अब हम इसके छोटे छोटे रेक्टेंगल के शेप में कट कर लेंगे। आप इसे अपने हिसाब से Barfi या सर्कल भी कट कर सकते हैं और आप देख सकते हैं मिठाई हमारा बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हो गया है और मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। ये इजीली टूट रहा है और ये बहुत ही सॉफ्ट बनके तैयार हुआ है। जितना ये बनाने में आसान है, खाने में उससे कई गुना ज़्यादा टेस्टी और ये स्वादिष्ट मिठाई है। तो इस Raksha Bandhan हो या Diwali, तो आप हर फेस्टिवल में इस मिठाई को मिनटों में ही घर पे बना के तैयार कर सकते हैं। तो बाज़ार से आपको मिलावटी और महँगी मिठाई खरीदने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आपको मेरी वीडियो और रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और ये देखिए मिठाई हमारा बिल्कुल सॉफ्ट बना है, ये इजीली टूट भी रहा है। और इस मिठाई को आप बना करके 10 से 15 दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो आने वाले फेस्टिवल में आप इस तरीके से झटपट घर पे ही बिल्कुल बाजार जैसा स्वादिष्ट मिठाई बनाएं।
ये आपके साथ आपके घर वालों को भी बहुत पसंद आएगा।
तो
वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें।
मिलती हूँ मैं आप सभी के साथ एक और नए।